इस वीडियो में हम 5 useful words सीखेंगे और उनका इस्तमाल sentence में किस तरहा किया जा सकता है वो भी सीखेंगे सबसे पहला word adjective है startling It means हरानकुन कोई चीज जिससे आप हरान हो जाएं उनकी कारकरदगी हरानकुन थी या हरान कर देने वाली थी Their performance was startling Their performance was startling हर कोई पाकिस्तान की हरान कुन जीत पर खुश है Everyone is happy about Pakistan's startling victory Everyone is happy about Pakistan's startling victory ये एक हरान कुन बात है कि उसने first position हासल की है It is an startling thing that he has got first position It is an startling thing that he has got first position आज की वीडियो का दूसरा word भी एक adjective है Meritorious यानि काबल ए तारीफ ऐसी चीज जो तारीफ के like हो काबल ए तहसीन या काबल ए सताईश आपकी कोशिशे काबल ए तारीफ है Your efforts are meritorious Customers के लिए आपकी services काबल ए तारीफ है Your services for the customers are meritorious Police की तरफ से काबल ए तारीफ काम किया गया है A meritorious job has been done by the police इस वीडियो का तीसरा वर्ड एक नाउन है उसकी आँखे नदामत से भरी हुई है उसने नदामत का इजहार नहीं किया या उसने नदामत नहीं दिखाई नदामत तौबा की तरफ ले जाती है इस वीडियो का चोथा वर्ड एक एजेक्टिव है उसने जो किया है वो उस पर शर्मसार है वो लड़की अभी शर्मसार है हम बिलकुल भी नादे मों शर्मसार नहीं है इस वीडियो का लास्ट वर्ड है रिमोर्स फुली ये एक एड़ वर्ब है नदामत से शर्मिंदगी से या शर्मसारी से उसने अपनी घलती तसलीम की और वो नदामत से रोई जैद ने मुझे नदामत से देखा मैंने नदामत से अपना सर जुका लिया बो माई हैट से मुराद है नदामत से सर जुका लेना इस वीडियो में जो वर्ड आपको मोस्ट उस्वल लगा उसके इस्टेमाल करते हुए एक सेंटेंस कमेंट करें और वीडियो बसंद आने की सुटित में लाइक दरें उसके को कि इस अपस्टेब ए्या है यस्टेमाल कि आने की स्टेमाल arrive